हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। अब जैसा कि आप सभी को पता है कि जो हफ्ता निकल के गया है मतलब ट्रेडिंग के लिए, उसमें एक दिन एक अच्छी खासी तेज़ी ज़रूर बन गई थी, लेकिन उसके बाद फिर से आपको थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली। अब जब ये तेज़ी बनी उसके बाद कुछ एनालिस्ट जो हैं उन्होंने इस पर कुछ रिकमेंडेशंस दिए, कुछ लेवल्स बताए हैं, और मेरे ख्याल से वो लेवल्स काफ़ी कुछ अगर आप देखोगे तो सही भी नज़र आते हैं। ठीक है, तो इन सारे लेवल्स के बारे में तो बात करेंगे ही, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी हैं जो बड़ी-बड़ी बैंक हैं, बैंकिंग में अगर आप देखोगे तो उनको काफ़ी हद तक पीछे छोड़ा है yes bank ने, और वो क्राइटेरिया क्या है वो सारी चीज़ें भी हम देखने वाले हैं। एक रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करूंगा कि बहुत ही जल्दी चैनल पर वन लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, तो जिन भी लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, सो that ये माइलस्टोन आप सभी की हेल्प से अचीव हो जाए। अब यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे yes bank के प्राइस के बारे में, यानी कि फ्राइडे के दिन अगर आप देखोगे तो yes bank में एक बारी फिर से गिरावट का ही माहौल देखने को मिला था। करीबन अगर आप देखोगे सोलह रुपये साठ पैसे पर yes bank की क्लोजिंग देखने को मिली थी, पॉइंट नाइन जीरो परसेंट की गिरावट के बाद, यानी कि लगभग एक परसेंट की गिरावट हुई और शेयर जो है वो सोलह रुपये साठ पैसे के आसपास की क्लोजिंग देते हुए नजर आया। एक टाइम पे अगर आप इसका हाई देखोगे तो 16.95 था, लेकिन इसमें starting of the trading session से ही गिरावट का माहौल बना, जिसके बाद से चीज़ें आपको नेगेटिव ही जाती हुई नजर आई। अब एक एक करके कुछ चीज़ों पर नज़र डालते हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखो, मैं पिछले चार साल का ट्रैक रिकॉर्ड दिखाऊं जिसमें आपको इसके परफॉर्मेंस के बारे में चीज़ें पता चलेंगी। जैसे कि एक टाइम पे 2020 और 21 में जो बैंक है वो काफ़ी हद तक लॉस में थी, बड़े लॉस में थी, लेकिन अच्छी बात यह है कि रिकवरी होनी स्टार्ट हुई। रेवेन्यू तो पहले के कंपैरिजन में अभी भी कम है, लेकिन हाँ एक बारी अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो कंपनी ने जनरेट किया। इस बार का प्रॉफिट आपको 2022 के कंपैरिजन में कम जरूर दिख रहा होगा, लेकिन हाँ इसमें अगर आप देखोगे डिटेल में एनालिसिस करोगे तो डेफिनेटली आपको पता चलेगा कि बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे कि net interest margin, loans and advances, deposits, ये सारे के सारे जो है वो पिछले एक साल के कंपैरिजन में बहुत हद तक बढ़ते हुए नजर आए हैं। अब जो लेवल्स वगैरह हैं उनको डिस्कस करने से पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि आखिर जो बड़े-बड़े बैंकिंग हाउसेज हैं उनको कहाँ तक बीट कर पा रहा है yes bank. यहाँ पे आप देखो जो एन आर ई अकाउंट्स होते हैं उस पे भी एफ डी की इंटरेस्ट रेट्स होती हैं, यानी कि उन पे जो एफ डी होती है उनकी इंटरेस्ट रेट पे आज के टाइम पे नंबर वन पर कौन है वो मैं आपको दिखाऊंगा। एस बी आई जो है वो अगर आप देखोगे 6.50 से लेके 7.10 तक की रेट है जो है वो प्रोवाइड करा रही है, और जो दो करोड़ से अमाउंट कम का होता है उस पर, यानी कि 6.50 से लेके 7.10। वहीं अगर आप देखो एच डी एफ सी जो है वो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा साइड में है, 6.60 से लेके 7.25।
यानी कि H D F C bank जो है वो एक एस बी आई के कंपैरिजन में ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट प्रोवाइड करा रही है और डेफिनेटली बनता भी है क्योंकि एस बी आई है सरकारी बैंक और एच डी एफ सी आपकी प्राइवेट बैंक। वहीं आई सी आई सी आई बैंक जो है वो एच डी एफ सी से थोड़ी सी पीछे नज़र आती है। ये आप देख पा रहे होगे सिक्स पॉइंट सेवन जीरो से लेके सेवन पॉइंट वन जीरो है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी तक का जो बैनर निकल के आता है वो है एच डी एफ सी। लेकिन अब बात करते हैं yes bank की। तो yes bank जो N R E fixed deposit rate provide करा रहा है वो करा रहा है सेवन परसेंट से लेके सेवन पॉइंट फाइव ज़ीरो, यानी कि अगर आप देखोगे इन चारों ही बैंक में नंबर वन की पोजीशन पे जो आता है वो है yes bank और सात से साढ़े सात परसेंट के आसपास की रेट ऑफ इंटरेस्ट एफ डी पर ये प्रोवाइड करा रहा है। आगे हम इस वीडियो में जो आरबीआई की पॉलिसीज़ हैं उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखो तो अब मैं मेन चीज़ पे आता हूँ। जैसे कि जब इसमें एक अच्छा खासा लेवल बना, फिर उसके बाद इसको कवर करना फिर से स्टार्ट किया लोगों ने, तो अभी क्या है जो रजिस्टेंट लेवल है जहाँ से आपको हो सकता है कि प्रॉफिट बुकिंग वगैरह देखने को मिले, तो वो नज़र आता है अट्ठारह रुपये का, लेकिन स्टॉक जो है वो लॉन्ग टर्म में चालीस रुपये तक भी जा सकता है, ऐसा यहाँ पे मानना है टेक्निकल एनालिस्ट का, ठीक है। अब यहाँ पे जो चीज़ें निकल के आती है वो एक एक करके बताता हूँ। जो yes bank है उसने फ्राइडे को अगर आप देखोगे एक ड्रॉप देखने को मिल गया था करीबन दो परसेंट का, लेकिन अच्छी बात यह है कि करीबन एक परसेंट के आसपास की ही गिरावट देखने को मिली। लेकिन जो टेक्निकल चार्ट्स हैं उस पर अगर आप देखोगे जो मोस्टली एनालिस्ट हैं वो पॉजिटिव ही नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे अगर आप बात करो तो well worth share and stock broking के जो हेड टेक्निकल एनालिस्ट है मिस्टर सुजीत देवधर, इन्होंने बोला है कि अगर आप yes bank में ट्रेड करना चाहते हो तो डेफिनेटली यहाँ से जो शेयर है यानी कि 16.65 से लेकर और, और अगर यहाँ से थोड़ी बहुत गिरावट बनती है तो लेवल जो जाएगा वो जाएगा पंद्रह रुपये तीस पैसे तक का, यानी कि कोई मेजर गिरावट के चांसेस नहीं बन रहे। लेकिन अगर अपसाइड बनता है तो डेफिनेटली यहाँ से अट्ठारह रुपये पचास पैसे से लेकर इक्कीस रुपये के लेवल तक शेयर जा सकता है और ये रेंज के बीच में आप ट्रेडिंग yes bank के अंदर कर सकते हो। और यहाँ से एक स्टॉप लॉस मेंटेन करने की सलाह दी है चौदह रुपये चालीस पैसे की, ठीक है। तो यहाँ पे ये well worth share and stock broking के हेड टेक्निकल एनालिस्ट की तरफ से रिकमेंडेशन निकल के आई है। फिर अगर हम यहाँ पे आगे देखें तो और बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जिसमें अगर आप देखोगे जो वनारा के यानी कि Richesh Vanara technical and derivative analyst हैं स्टॉक्स बॉक्स के, इन्होंने भी बोला है कि अगर यहाँ से जो शेयर है वो एक अच्छी खासी क्लोजिंग दे देगा और यहाँ से एक जो करंट लेवल से अगर आपको बाइंग करनी है तो डेफिनेटली शेयर जो है वो साढ़े सत्रह रुपये के लेवल पर जा सकता है, यानी कि सेवनटीन पॉइंट सिक्स जीरो तो ईजिली शेयर जो है वो जा सकता है।
अब अच्छी बात यह है कि कोई बहुत बड़े या फिर अनअचीवेबल टारगेट्स नहीं निकल के आए, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग ऑफ the video में बोला था कि ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसे टारगेट्स निकल के आ गए, जैसे कि सुजलॉन का एक टारगेट मैंने रिपोर्ट उसमें कवर की है प्रीवियस वीडियो में, वो आप देख लेना। तो वहाँ पे एक एनालिस्ट ने बहुत बड़े टारगेट बता दिए पचास रुपये तक के, जो कि मुझे नहीं लगता कि अचीव इतनी जल्दी हो जाएंगे। तो वैसे ही सिनेरियो यहाँ पे ये अच्छा रहा कि yes bank में नहीं है। अब अगर आप देखोगे तो एक चेंज हुआ है, यहाँ पे आप न्यूज़ देख पा रहे होगे, श्री कृष्णा हरिहरा शर्मा ये क्या हुए हैं यहाँ पे कर्नाटका बैंक के एमडी की तरह इनको पोस्ट किया है, यानी कि अब ये यहाँ से कर्नाटका बैंक के एमडी की तरह काम करेंगे और यहाँ से आने वाले तीन साल तक इनका जो टेन्योर है वो रहने वाला है। ये जो रिपोर्ट या फिर ये जो न्यूज़ है वो yes bank के लिए या फिर उससे लिंक क्यों है, तो आप यहाँ पे देखो तो yes bank में भी ये काम कर चुके हैं। और अगर आप देखोगे तो he was the instrumental in setting of the commercial banking infrastructure, ठीक है। तो यहाँ पे yes bank के अंदर भी काम कर चुके हैं ऑलरेडी, तो इसलिए ये न्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। हाल ही में इनके सीईओ की तरफ से, यानी कि yes bank के सीईओ की तरफ से एक बयान निकल के आया था, उससे भी एक पॉजिटिव माहौल बना था कि जो yes bank है वो अपनी जो मार्जिन है उसको एक्सपेंड करेगा बाय हंड्रेड बिप्स, यानी कि हंड्रेड बिप्स से आने वाले तीन साल के अंदर अंदर यहाँ से एक बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिलने वाला है। प्रशांत कुमार ने बोला कि हम यहाँ से अपना जो ओवरऑल रेशियो है, यानी कि कासा रेशियो है और जो डिपॉजिट रेशियो है उसको काफ़ी हद तक इम्प्रूव करेंगे और ओवरऑल अच्छा खासा मेंटेन करके रखना चाहते हैं, और इसी वजह से यहाँ से इन चीज़ों पर काफ़ी हद तक काम किया जाएगा। अब ओवरऑल देखो इंटरनली चीज़ें तो इम्प्रूव हुई हैं, ये तो आपने भी देखा होगा, लेकिन बस सबसे बड़ी दिक्कत क्या है कि प्रॉफिट नहीं हुआ, इस वजह से यहाँ पे शेयर का प्राइस मूव नहीं करा और शेयर का प्राइस मूव नहीं करा इसलिए नेगेटिविटी भी कम नहीं हुई है। तो धीरे धीरे करके शायद चीज़ें यहाँ से इम्प्रूव होनी स्टार्ट हो। आप सुजलॉन वाली वीडियो जरूर देख लेना, उसमें मैंने आई एक्स को भी कवर किया है, उसमें दो दिन के अंदर तेईस चौबीस परसेंट की गिरावट है, तो वो आप देख लेना आखिर रीज़न क्या है। बाकी वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।